जब पांच साल शासन में रहे अखिलेश यादव, और आज भी आप लखनऊ जाएंगे तो आप लखनऊ में दो लोगों का काम पाएंगे। आप कहीं से कहीं तक चले जाइए, या तो आप आदरणीय मायावती जी का काम पाएंगे और या आदरणीय अखिलेश यादव जी का। तो जब उन्हें काम करने का मौका मिला तो उनका काम ही गारंटी था, उनकी जबान गारंटी नहीं थी, लेकिन उनका घर धुलवाया। इस बार के चुनाव में तो उनका मंदिर गए तो मंदिर धुलवा दिया। और अखिलेश यादव ने एक इंटरव्यू में पूछा कि मेरे घर के बच्चे अगर पूछेंगे कि पापा क्यों धुलवाया तो मैं क्या बताऊंगा। ये इस समाज की कड़वी सच्चाई है। अखिलेश यादव के जहन में अगर न्याय है, सामाजिक न्याय है, अगर एक ईमानदारी है, सबको साथ लेने लेकर चलने का हुनर है। अब तो इस सवाल का भी जवाब मिल गया ना कि जो जीत थी वो मुलायम सिंह यादव जी की थी। अखिलेश यादव तो अपने जीवन में कोई चुनाव नहीं जीते। अखिलेश यादव अपने जीवन का इतना बड़ा चुनाव जीते कि अब तक के समाजवादी पार्टी का सबसे बड़ा परिणाम मिला। जी।
अब चूंकि एनडीए सरकार बनाने ही जा रहा है करीब करीब, लेकिन फिर भी नंबर्स ऐसे हैं, परिस्थितियां ऐसी हैं कि कल को कुछ इधर उधर चीज़ें हो सकती हैं, पलट सकती हैं। वैसी परिस्थितियों में आप अखिलेश यादव के लिए राष्ट्रीय राजनीति में कोई रोल देखते हैं?
अब मैं कह रहा हूं कि इस बार की सरकार बड़ी दिलचस्प होगी। अच्छा, आपको नहीं लग रहा नीरज भाई कि कुछ जल्दी सरकार बन रही है? पिछली बार 2014 में चुनाव जीते तो मतलब ऐसा लगा कि अच्छा रुको, पहले एंजॉय कर लेने तो सोचते हैं, बताते हैं तुमको कौन सा मंत्रालय देंगे, तुम सचिव रख पाओगे कि नहीं, तुम्हारे दरबार का चपरासी भी हम बताएंगे। बहुत बड़ी लड़ाई थी। 19 में भी ये सब हुआ। इस बार तो ऐसा लग रहा है कि 4 को रिजल्ट आया, शाम तक चेहरे उदास थे, फिर भी आए शुक्रिया करने, और उसके बाद 5 को मीटिंग हो गई, फिर पहुंच गए वहां। लेकिन ठीक बात है, ये उनके उनके पक्ष में है, वो कर सकते हैं, मुझे लग रहा है। लेकिन मान्यवर कांशी राम कहा करते थे, हमें मजबूत नहीं मजबूर सरकार चाहिए। और किसी भी वंचित शोषित जमात के लिए वो सरकार बहुत काम की होती है जिससे वो अपने हक में फैसला करा लें। आप इस देश के किसानों से पूछेंगे कि कैसी सरकार चाहिए तो वो ये कहेंगे कि ऐसी सरकार चाहिए कि हम आंदोलन करें तो हमारे ऊपर गोली, मुकदमा, कीलें ये ना हो। मुझे लग रहा है ऐसी सरकार बनने जा रही है, अगर वो बन रही है तो बनी रही है फिलहाल। दूसरी तरफ अगर आप पूछेंगे कि कोई भी आंदोलन करे तो जेल में डाल दो, मुझे लग रहा है वो अब नहीं हो पाएगा। वो जो आने दो हमको बता देंगे, हमारे भोजपुर में गाने बन रहा है, आने दो हमको शासन में, फिर पता नहीं क्या क्या करेंगे, ये इस बार अहंकार टूटा है। ये सरकार बनेगी भी तो नीतीश कुमार जी कब तक पलटी नहीं मारते हैं, इसी बात के इंतजार में टिकी रहेगी। अभी तो बहुत सारे लोगों की धड़कनें बढ़ गई होंगी जब फ्लाइट में बैठे तेजस्वी नीतीश के पीछे और ऊपर से फिर फोटो आई कि बगल में बैठ गए, पता चला फ्लाइट घूम ना जाए कहीं, इसके भी इंतजार में लोग रहे होंगे। लेकिन मुझे लग रहा है कि आ, आ, ये सरकार दबाव में रहेगी और इस सरकार के ऊपर दबाव जनता का रहेगा। इस सरकार के ऊपर अब बेलगामी नहीं रहेगी। जो ये कहते थे कि आने वाले छह महीने में सरकार बनते ही ऐतिहासिक फैसले होंगे, वो वो नहीं होगा। जनता की ताकत बड़ी है। आपके सवाल का दूसरा पक्ष कि अगर कोई परिस्थिति बदलती है, मुझे लगता है कि राजनीति के केंद्र में क्या होता है। एक भाषण है जो जो बहुत लोकप्रिय होता है प्रमोद महाजन का, कि वो चीन के दौरे पर गए होते हैं और उनसे कोई पूछता है कि भारत में लोकतंत्र या डेमोक्रेसी कैसे चल रही है, तो वो बताते हैं कि हम सबसे बड़ी पार्टी के मेंबर हैं लेकिन हम विपक्ष में हैं, ये दूसरी बड़ी पार्टी है लेकिन वो भी सरकार में दूसरे हिस्से में है, तीसरे हिस्से में, वो अपनी पार्टी के अकेले मेंबर हैं और वही सरकार है। <laughs> तो ये लोकतंत्र की खूबसूरती है। आ, इसका मतलब इकबाल ने एक शेर लिखा है, बहुत मौजू है वो, कि जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तौला नहीं करते। तो जब गिना जाएगा, गिनती होगी, तो third largest party of India Samajwadi party मिलेगी, first largest party of India regional party में समाजवादी पार्टी मिलेगी। उस समय अखिलेश यादव ने देश को एक तरह से ताकत और हिम्मत दे दी, जिस समय बाकी जगह से अपेक्षित परिणाम नहीं आ पाए। अखिलेश यादव ने उस सांप्रदायिक राजनीति के सामने सामाजिक न्याय की राजनीति का एक विकल्प दिया। इन तमाम वजहों से, और जब पांच साल शासन में रहे अखिलेश यादव, और आज भी आप लखनऊ जाएंगे तो आप लखनऊ में दो लोगों का काम पाएंगे। आप कहीं से कहीं तक चले जाइए, या तो आप आदरणीय मायावती जी का काम पाएंगे और या आदरणीय अखिलेश यादव जी का। तो जब उन्हें काम करने का मौका मिला तो उनका काम ही गारंटी था, उनकी जबान गारंटी नहीं थी, लेकिन उनका घर धुलवाया। इस बार के चुनाव में तो उनका मंदिर गए तो वो, वो मंदिर धुलवा दिया। और अखिलेश यादव ने एक इंटरव्यू में पूछा कि मेरे घर के बच्चे अगर पूछेंगे कि पापा क्यों धुलवाया तो मैं क्या बताऊंगा। ये इस समाज की कड़वी सच्चाई है। अखिलेश यादव के जहन में अगर न्याय है, सामाजिक न्याय है, अगर एक ईमानदारी है, सबको साथ लेने लेकर चलने का हुनर है। अब तो इस सवाल का भी जवाब मिल गया ना कि जो जीत थी वो मुलायम सिंह यादव जी की थी। अखिलेश यादव तो अपने जीवन में कोई चुनाव नहीं जीते। अखिलेश यादव अपने जीवन का इतना बड़ा चुनाव जीते कि अब तक के समाजवादी पार्टी का सबसे बड़ा परिणाम मिला। तो काम करके भी दिखाया है, चुनाव जीत कर दिखाया है, सबको साथ लेकर के दिखाया है, अपने ऊपर होने वाले निकृष्टतम हमलों में भी बहुत संयम के साथ मुस्कुराते हुए जवाब देकर दिखाया है। तो मुझे लगता है कि सेंट्रल लीडरशिप में ऐसे अच्छे लोग हों और बड़ी भूमिका में हों, इसमें पूरे देश का फायदा होगा।